नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel N group में। क्या आप जानते हैं कि आयुर्वेद में एक ऐसी औषधि भी है जो कि माता की तरह हमारा पालन पोषण करती है, माता की तरह हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करती है। अगर आप नहीं जानते तो हम आपको उस औषधि का नाम बताते हैं। उस औषधि का नाम है हरड़। जी हाँ, हरड़ को आयुर्वेद में माता की तरह पालन पोषण करने वाली कहा गया है। हरड़ के बारे में आयुर्वेद में कहा गया है, यस्य माता ग्रहे नास्ति तस्य माता हरित की, कदाचित कुपुत्य माता नोदरस्ता हरित की। अर्थात हरड़ मनुष्यों की माता के समान हित करने वाली होती है। माता तो कभी-कभी कुपित हो सकती है, अर्थात नाराज हो सकती है, लेकिन खाई हुई हरड़ कभी भी आपको नुकसान नहीं करती। तो इस कथन से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हरड़ का आयुर्वेद में कितना महत्वपूर्ण स्थान है। तो आज की हमारी वीडियो हरड़ के ऊपर ही है। तो आज की हमारी वीडियो में हम जानेंगे कि हरड़ को किन-किन नामों से जाना जाता है, इसके कितने प्रकार हैं, इसकी आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और सीज़न के अकॉर्डिंग इसको किस प्रकार प्रयोग किया जाता है, यानी कि भिन्न-भिन्न ऋतुओं में इसके प्रयोग करने का क्या-क्या विधान बताया गया है ताकि आपको इसका पूरा लाभ मिल सके। तो बात करते हैं इसके विभिन्न प्रकार के नामों की। इसका बॉटनिकल नेम terminalia chebula है। इंग्लिश में इसे चेबुलिक मायरोबेलन बोला जाता है। संस्कृत में इसे अभया, हरितकी, चेतकी, श्रेयसी, शिवा, हिंदी में इसे हरड़, हड़, हरर, हर्रे, गुजराती में इसे हरितकी, हेमजा और पंजाबी में इसे हर, हरितकी कहा जाता है। आयुर्वेद में इसके सात प्रकार बताए गए हैं, जैसे विजया, रोहिणी, पूतना, अमृता, अभया, जीवती, चेतकी। इन सातों प्रकार की हरड़ में विजया हरड़ को सबसे ज़्यादा उत्तम बताया गया है, क्योंकि ये हरड़ सभी जगह आसानी से प्राप्त हो जाती है और सभी रोगों में प्रयोग करने में श्रेष्ठ है। अब बात करते हैं इसकी आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज़ की। तो आयुर्वेद की प्रसिद्ध बुक भाव प्रकाश में इसका बहुत ही अच्छे से वर्णन किया गया है। आयुर्वेद में इसे रुक्ष यानी कि ड्राई, गरम, दीपन और पाचन करने वाली, यानी कि ये आपका डाइजेशन भी करती है, आपको भूख भी लगाती है। बुद्धि के लिए हितकारी यानी कि मेमोरी पावर के लिए, ब्रेन के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। इसको रसायन भी बोला जाता है। रसायन आयुर्वेद में उसको कहा जाता है जो शरीर को हमेशा जवान बनाए रखता है, बुढ़ापा नहीं आने देता। आँखों के लिए ये बहुत अच्छी है, शरीर को हष्ट पुष्ट करती है, आयुवर्धक यानी कि आपकी आयु को ये बढ़ाती है। खांसी, श्वास यानी कि ये रेस्पिरेटरी डिजीज़ में भी अच्छी मानी जाती है। उदर रोग यानी कि पेट से संबंधित रोगों के लिए ये बहुत ही एक तरीके से रामबाण का काम करती है, जैसे एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन या फिर पेट में दर्द, इस सभी में ये बहुत अच्छी होती है। कृमि यानी कि जिनके भी पेट में कीड़े होते हैं उनके लिए ये अच्छी है। मलबद्धता यानी कि जिनको कॉन्स्टिपेशन बहुत ज़्यादा हो गई है, जिनके जो मल है, पेट है वो साफ़ नहीं हो पा रहा है, उनके लिए हरड़ काफ़ी अच्छी है। बहुत ज़्यादा प्यास का लगना, उल्टियाँ होना, हिचकी बहुत ज़्यादा आना, खुजली होना शरीर में, हृदय रोग, अफारा यानी कि पेट में कई बार आपको भारीपन सा फील होता है, जैसे कि बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो गई है। विषम ज्वर यानी कि कभी बुखार उतर जाता है, कभी चढ़ जाता है, तो उस स्थिति में आपको हरड़ का सेवन करना चाहिए। यकृत यानी कि ये आपकी लीवर से संबंधित डिजीज़ में भी अच्छी होती है। पथरी को कम करने का काम करती है। ये वात, पित्त और कफ तीनों दोषों का नाश करती है। आयुर्वेद में ऐसी बहुत ही कम औषधियाँ होती है जो कि वात, पित्त, कफ नाशक होती हैं। तो आपने देखा कि एक इस छोटी सी हरड़ के प्रयोग से हम अपनी कितनी सारी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। आयुर्वेद में इसका प्रयोग ऋतुओं के हिसाब से भी बताया गया है कि आपको किस ऋतु में किस प्रकार इसे यूज़ करना चाहिए ताकि आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल सके। तो वर्षा ऋतु में इसे सेंधा नमक के साथ, शरद ऋतु में इसे शक्कर के साथ, हेमंत ऋतु में इसे सौंठ के साथ, शिशिर ऋतु में इसे पीपल के साथ और बसंत ऋतु में इसे शहद के साथ लेना चाहिए। तो आज की हमारी इस वीडियो में हमने हरड़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने की कोशिश की। हमने हरड़ के डिफरेंट टाइप्स के नेमों के बारे में जाना, इसके टाइप्स के बारे में जाना, इसकी ayurvedic प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाना और इसको कैसे यूज़ करना है सीज़न के अकॉर्डिंग, ये सभी हमने जाना। तो आई होप मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए थोड़ी सी यूज़फुल रही होगी। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में ऐसे ही किसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।